नमस्कार श्रोताओं, मैं वैशाली बरसैया एक नए पॉडकास्ट के साथ फिर से हाजिर हूँ। पॉडकास्ट का असर पति किराए पर, चौंकिए मत, ये खबर सही है। ब्रिटेन की इस खबर ने सबका ध्यान अपनी तरफ खींचा। आप तो जानते हैं, विश्व के किसी भी कोने में कुछ भी हो जाए, किसे पता कौन कब किन बातों से प्रभावित होकर करिश्मा कर डाले, कहा नहीं जा सकता। ब्रिटेन की एक महिला लौरा ने एक podcast में जब किसी व्यक्ति को यह कहते हुए सुना कि वह घरेलू कामकाज करते हुए जीवन यापन कर रहा है, इस बात को सुनकर लौरा अपने पति का मूल्यांकन करने लगी। लौरा ने पाया कि उसका पति जेम्स घरेलू कामों के लिए बहुत उपयोगी है। लौरा को यह याद आया कि उसके पति ने बकिंघमशायर वाले मकान में आमूल चूल परिवर्तन कर दिया है। जेम्स ने घरेलू बेकार अनुपयोगी सामानों से डाइनिंग टेबल बना दिया, किचन को व्यवस्थित कर दिया था। जेम्स गार्डनिंग के काम में भी माहिर है, तो क्यों ना जेम्स की इन सभी प्रतिभा का उपयोग घरेलू आर्थिक स्थिति को सुधारने के लिए किया जाए। बस फिर क्या था, लौरा ने रेंट my handy husband नाम से एक वेबसाइट बनाया। इसके अलावा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म फेसबुक और next door app पर इसका जम के प्रचार किया, जिसका फायदा उसे मिला। पति जेम्स के लिए किए गए इस विज्ञापन से ब्रिटेन की महिलाओं ने सोचा होगा यह एक तरह से उनकी सभी प्रकार की जरूरत को पूरा करने वाला विज्ञापन है। इस तरह लौरा का विज्ञापन एक रोमानियत से युक्त विज्ञापन बन गया। समाचारों में बताया गया है कि लौरा और जेम्स के तीन बच्चों में से दो बच्चे आर्टिस्टिक बीमारी के रोगी हैं। ऐसी स्थिति में उसे अपने घर को चलाना मुश्किल होता है। इसी वजह से लौरा ने एक विज्ञापन सार्वजनिक कर दिया ताकि उसके पति जेम्स को काम मिल जाए। इस विज्ञापन से उसे कितना फायदा हुआ इसकी जानकारी तो नहीं है, परंतु Self Advocacy का यह तरीका नायाब जरूर है। आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ऐसी ही ज़बरदस्त खबरों के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।